वेलकम टू शेफ शीरू स्वागत है आप सभी का चैनल में आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद की एक बात आप से शेर करना चाहूंगा 20 दिन के अंदर 1000 प्लस लाइक्स क्रॉस की है इस चैनल ने आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद आज हम बनाने जा रहे हैं मिक्स विज मिक्स विज लेने के लिए बहुत साधा तैयारी करने की ज़रूत नहीं है जितनी बची हुई सबजियां घर में हों सभी को एक साथ इखटा कर लीजे जैसे मैंने कर लिया है प्याज लेसुन अदरक मिर्च थोड़ा सा पनीर बचा हुआ था तेल कर्म करके उसमें ट प्यास को एड़ कर देना है और सौटे करना है इसको मिक्स वेज जो है घर की बची हुई सबजियों को निप्टाने के लिए किया जाता है लाल खडी मिर्च हर चीज का फ्लेवर डेवलप करती है इसलिए से यहाँ पर आड़ करेंगे वैसे तो हिंदुस्तानी चीजें जि इसे डालना है यह थोड़ा सा डिफरेंस होता है तो देखिए हम भून रहे हैं और यह हलकी लाल हो जाने पर इसमें तुरन सारी सबसियों को एड़ कर दें इंक्लूडिंग टमाटर बीट रूट भी हमने यहाँ पर लिया है कैप्सिकम भी यहाँ पर लिया है जैसा आप द जीरा पाउडर धनिया पाउडर हल्दी कश्मीरी लाल मिर्च जो आम तोर पे हम सारे मसाले इस्तमाल करते हैं सबजी मसाला आप यूज कर सकते हैं या मीट मसाला आप यूज कर सकते हैं वाइट पेपर ज़रूर डालिएगा क्योंकि यह थोड़ी सी चाइनीज टाइप की होगी सो वाइट पेपर फ्लेवर इनहांसर होता है बहुत अच्छा सीजनिंग होता है वाइट पेपर से को सारे मसाले हमने अच्छा इसमें यहां पर मसाले भुणने का टैंशन नहीं होगा कि है और नीचे की जलने का सवाल ही नहीं उठता है यह देख़ी जब पानी पानी आपके लिए नहीं हैे अछे कि आपके की डखकन खोल के देखते हैं उम्दा कुश्बू बहतरीन टेस्ट हमने तेल में अजवाइन भी एट किया था याद रखिएगा बहुत ही अच्छा फ्लेवर डेवलप करता है अजवाइन और फ्लेक्स जो होते हैं वह बेसिकली एजवाइन ही है जिने हम पीट्जा के साथ खाते हैं देख सकते हैं इसका मुझे तो बहुत खुबसूरत लग रहा है अब इसमें डालेंगे पनीर क्योंकि शुरू में डाल देते तो पनीर पुरा भुर्जी हो जाता एकदम गल जाता सो अभी आड़ करके इसको मिक्स करना है हमने और एक छोटी कटोरी पानी आड़ कर देना है पानी इसलिए ताकि थोड़ा सा लुट पुटी सी थोड़ा सा हलकी रसे वाली सबजी बने शांदार बहतरीन टेस्ट था यकीन मानिए जैसा बोला है वैसा बनाईए आपको ऐसा मिक्स वेज शायद होटल में भी कभी नहीं मिला होगा जो आप अपने घर में खुद बनाएंगे अब इतना तो यकीन कर ही सकते हैं यह सारा तैयारी हमने किया हुआ था और यह रहा raw products का finished goods आप अपनी आखों से देख सकते हैं अब खाएंगे तो तभी जब बनाएंगे तो इसे जरूर ट्राइ करिए घर की बची हुई सबजियों का इस्तिमाल करिए best out of waste सिफ कागज और काड़ बोट से नहीं खाने में भी बनाया जा सकता है best out of waste आर्ट है कोई भी इस्तिमाल कर सकता है चलिए पसंद आया हो सो चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें अपने रेलेटिव से और फ्रेंज के साथ और बने रहें हमारे साथ इसी चैनल पर शुक्रिया देखने का धन्यवाद फिर मिलेंगे बहुत जल्द